मैं कैसे परिचय दूँ उस शख्सियत का जो स्वयं अपने आप में परिचित हैं। मैं कैसे धन्यवाद दूँ उन्हें जो स्वयं धन्यवाद के पात्र हैं। मैं आज बात कर रहा हूँ उस शख्सियत का जो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, ऋषि सुनक। छोटी दीपावली के शुभ अवसर पर मैं कहना चाहूँगा कि ऋणी को ऋण चुका देना चाहिए। भारतवर्ष सोने की चिड़िया का देश कहा जाता था। ब्रिटिश वर्षों तक शासन भारतवर्ष पर किया था। भारतवर्ष के नागरिक काफी परेशान थे, लेकिन आज वह समय आ गया है कि भारतवर्ष का एक ऐसा लाल जो 28 अक्टूबर को ब्रिटेन में प्रधानमंत्री के पद पर शपथ लेंगे। मैं उन्हें शुभकामनाएँ देना चाहूँगा कि आने वाला समय एक ऐसा कार्य करें जो परिवार, समाज और देश का नाम रोशन करें और जो ऋणी हैं हमेशा ऋण को चुकाएँ, क्योंकि आज ऋषि सुनक भारतवर्ष का ऋण चुकाएँगे। जब ब्रिटेन भारतवर्ष पर हुकूमत कर रहा था तो भारतवर्ष के नागरिक हमेशा परेशानियों का सामना कर रहे थे, लेकिन आज वह समय आ गया है, भारत का वह लाल ब्रिटेन पर शासन करेगा और 28 अक्टूबर को उन्हें शपथ दिलाई जाएगी। हालाँकि उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। मैं कुछ देर पहले टेलीविजन देख रहा था, भारत के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी उन्हें शुभकामनाएँ दे रहे थे और यह हम सभी के लिए एक महत्वपूर्ण बात है कि ऋषि सुनक ब्रिटेन पर शासन करेंगे। हालाँकि उन्हें काफी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन चुनौतियों का सामना करना ही महत्वपूर्ण बात है।
परिवर्तन प्रकृति का नियम है। मैं समाजशास्त्र का विद्यार्थी हूँ और मैं कहना चाहूँगा कि एक प्रसिद्ध समाजशास्त्री लुमले महोदय ने कहा था कि परिवर्तन हमेशा होता है और हमेशा होता रहेगा। इसलिए हम सभी को कभी भी स्वार्थी नहीं होना चाहिए। समय लौटता है और आज भारत का एक ऐसा नागरिक ब्रिटेन पर शासन करेंगे। मैं कहना चाहूँगा कि वो ऐसा कार्य करें जो सिर्फ ब्रिटेन के लिए ही महत्वपूर्ण नहीं हो, बल्कि विश्व के लिए महत्वपूर्ण हो। छोटी दीपावली के शुभ अवसर पर मैं उन्हें ढेर सारी बधाइयाँ देना चाहूँगा कि आने वाला समय उनके लिए महत्वपूर्ण हो। अगर हमें ऐसा मौका मिले तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि समाज का निर्माण करें, एक अच्छा कार्य करें और विश्व में नाम कमाएं। देखा जा रहा है कि उन्हें कठिन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और इस पद पर पहुंचने के लिए उन्हें काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। उन्होंने कोरोना काल में एक ऐसा कार्य किया और कार्य करने के पश्चात उन्हें इस पद की प्राप्ति हो रही है। मैं भारतवर्ष के सभी नागरिकों से कहना चाहूँगा कि उन्हें शुभकामनाएं दें और उनके इस पद की प्राप्ति के लिए शुभकामनाएं दें, क्योंकि यह हमें बतलाता है कि अगर कोई व्यक्ति अच्छा कार्य करता है तो निश्चित रूप से उन्हें सफलता मिलती है। आज संपूर्ण भारतवर्ष उन्हें शुभकामनाएं देगा। आज हम सभी दीपावली मना रहे हैं। आप सभी जानते होंगे कि दीपावली मनाने का मुख्य कारण यह है कि जब भगवान श्री रामचंद्र जी अयोध्या लौटे थे। रावण जैसे महापंडित ज्ञानी पर विजय प्राप्त कर अयोध्या लौटे थे तो उनके सम्मान के लिए अयोध्या में चारों तरफ़ दीप जलाया गया था और यह हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाता है। कोई व्यक्ति अगर कोई अच्छा कार्य करता है तो यह निश्चित रूप से सम्मान मिलता है। यह संदेश हमें भगवान रामचंद्र जी का शुभ कार्य करने का संदेश देता है। रावण महापंडित था, तीन लोगों का विजेता था, लेकिन उसने अधर्म पर चलकर अपना और अपने साम्राज्य का विनाश कराया था। उसके पांडित पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता है, लेकिन उसने अधर्म पर आगे बढ़ा था। इसलिए अधर्म की पराजय हमेशा होती है। हम सभी को इस बात को हमेशा याद रखने की आवश्यकता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि नरकासुर भी काफ़ी परेशान किया था और भगवान श्री कृष्ण ने उनका वध किया था और उनके लिए भी दीप जलाकर सम्मान किया गया था। इसलिए हमेशा उचित कार्य करना चाहिए। मैं YouTube के माध्यम से यह संदेश देना चाहूँगा कि हमेशा अच्छा कार्य करें, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं, अन्यथा आप हमेशा पीछे रहेंगे। इस बात को हमेशा अपने जीवन पर उतारने की आवश्यकता है। अंत में मैं समस्त देशवासियों को, विश्ववासियों को YouTube के माध्यम से यह संदेश देना चाहूँगा कि हमेशा अच्छा कार्य करें, तभी आप हमेशा याद रखे जाएँगे। आज हम भारतीय हमेशा इस बात को याद रखें कि Rishi Sunak Briten के अगले प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएँ। धन्यवाद।